Hello guys, welcome back again. Today we are going to revise about kingdom Protista. तो किंगडम प्रोटिस्टा को सबसे पहले प्रपोज किया था अर्नस्ट हैकल ने 1866 में। इसको हम बोलते हैं कि ये कनेक्टिंग लिंक है मोनेरा और फंगस के बीच में, क्योंकि मोनेरा हमारा प्रोकैरियोट हो गया जो कि यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट है, फंगस हमारा मल्टी सेलुलर, सॉरी ये हमारा यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट है और ये हमारा मल्टी सेलुलर यूकैरियोट है। इसके बीच में प्रोटिस्टा आता है जो कि यूकैरियोट है बट यूनिसेलुलर है, ठीक है। तो इसको हम कनेक्टिंग लिंक बोलते हैं कि दोनों के करेक्टरिस्टिक्स हैं, यूनिसेलुलर भी है प्लस यूकैरियोट्स भी है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ करेक्टरिस्टिक्स की, जर्नल करेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं। तो ये यूनिसेलुलर होता है बट प्रोटिस्ट मल्टी सेलुलर भी होते हैं, कुछ प्रोटिस्ट मल्टी सेलुलर भी होते हैं। ये वाटर में रहता है, मोस्ट सॉइल में भी रहता है, ह्यूमन बॉडी में भी रहता है, प्लांट्स के ऊपर भी रहता है। तो मैं बोल सकती हूँ कि ये कॉस्मोपॉलिटन है, मतलब कि हर एक कंडीशन में ऑलमोस्ट ये सर्वाइव कर सकता है, ठीक है। यूकैरियोटिक मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस होता है, या मैं कह सकती हूँ कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है, और एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम इसमें प्रेजेंट होता है। एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि प्रोटिस्ट में एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम पाया जाता है। जैसे कि हम बोल रहे हैं कि वैक्यूल्स मिलते हैं इसमें, तो वो सब स्ट्रक्चर जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं प्रोटिस्टा के अंदर, और वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है जिसकी वजह से हम इसको यूकैरियोट बोलते हैं। इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, क्लोरोप्लास्ट भी होता है। जैसे यूग्लीना की बात करें तो यूग्लीना में क्लोरोफिल ए मिलता है जो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें मूवमेंट की, तो इसमें फ्लेजिला के थ्रू, सीलिया के थ्रू मूवमेंट होती है या फिर शुडोपोडिया के थ्रू मूवमेंट होती है। तो हम बात करें पैरामीशियम की, तो पैरामीशियम में सीलिया प्रेजेंट होती है, छोटी छोटी हेयर लाइक प्रोजेक्शन पूरी बॉडी पे प्रेजेंट होंगी। Flagella long hair like projection होंगी जो एक या दो ही होंगी। शुडोपोडिया जब वो अपनी मेम्ब्रेन के थ्रू ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन करके इस तरह से मूवमेंट शो करेंगे तो वो शुडोपोडिया। ये हमारा अमीबा में प्रेजेंट होगा, ये पैरामीशियम में, ये यूग्लीना में, ट्राइपेनोसोमा में, लेस्मेनिया में। एयरोबिक रेस्पिरेशन इसमें होता है, मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये सर्वाइव कर पाते हैं, और कुछ फैकल्टेटिव एंड एयरोब्स होते हैं। हेट्रोट्रोपिक होते हैं but most of the time ये ऑटोट्रोपिक भी होते हैं। ऑटोट्रोपिक और हेट्रोट्रोपिक, बट कुछ तो पैरासाइटिक भी होते हैं, सेप्रोफाइटिक भी होते हैं। तो हम अगर बोले तो हर तरह का न्यूट्रिशन इसमें मिलता है, दूसरों से भी अपना भोजन लेते हैं, खुद भी प्रिपेयर करते हैं, डेड और डिकेइंग मैटर पे भी फीड करते हैं और पैरासिटिक भी होते हैं। फ्लेजिलेट्स फिल्टर फीडिंग होते हैं एंड कुछ प्रोटिस्ट होते हैं जो हमारे एंडोसाइटोसिस की प्रोसेस, एंडो मतलब इनसाइड, साइटोसिस मतलब सेल के अंदर वो लेके जाएंगे और सेल के अंदर ले जाके बेसिकली वैक्यूल्स के अंदर ले जाके और उस सब्सटेंस को हाइड्रोलाइटिक एंजाइम सिक्रेट करके क्या करेंगे, डाइजेस्ट करेंगे, वो एंडोसाइटोसिस है। मतलब वैक्यूल्स के अंदर पहले फूड का इंटेक करना और फिर एंजाइम्स के थ्रू उसको डाइजेस्ट करना। एंडोसाइटोसिस का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है शुडोपोडिया, कि शुडोपोडिया के थ्रू अमीबा इनगल्फ करती है वैक्यूल्स के अंदर फूड को और उसके बाद वो वहाँ पे डाइजेस्टिव एंजाइम्स की हेल्प से उसे डाइजेस्ट करती है।
कुछ रिप्रोड्यूस करते हैं सेक्सुअली, कुछ एसेक्सुअली। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्पोर्स के थ्रू भी होता है, जैसे प्लाज्मोडियम की बात करें, ठीक है, प्लाज्मोडियम की बात करें अगर हम यहाँ पे बाइनरी फिजन, मल्टी फिजन भी होता है। फिजन के अलग अलग टाइप होते हैं कि लॉन्गिट्यूडनल, ट्रांसवर्स, तो वो सब देखने को मिलते हैं यहाँ पे प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट के अंदर, ठीक है। और सेक्सुअली ये हमारे कंजुगेशन के थ्रू, जैसे हमारा पैरामीशियम है वो कंजुगेशन के थ्रू यहाँ पे रिप्रोड्यूस करता है, कुछ सिनगैमी के थ्रू भी रिप्रोड्यूस करते हैं। कुछ स्पीसीज होती हैं जो कॉम्प्लेक्स लाइफ साइकिल शो करती हैं, मतलब उसके दो होस्ट होते हैं, डाइजेनेटिक होस्ट मिलते हैं। जैसे हम बात करें प्लाज्मोडियम मलेरिया पैरासाइट की, तो इसमें ह्यूमन बींग्स इसकी एक होस्ट होते हैं, plus Anopheles mosquito, female Anopheles mosquito इसका होस्ट होती है। तो ये ह्यूमन बींग्स के अंदर तो ये अपनी life cycle asexual life cycle को कंप्लीट करते हैं और सेक्सुअल लाइफ साइकिल को कंप्लीट करते हैं मॉस्किटोज़ के अंदर। तो ये दो होस्ट हो गए, इसलिए हम बोल रहे हैं कि कॉम्प्लेक्स लाइफ साइकिल है। मेजर ग्रुप की बात करें प्रोटिस्टा की, तो जो प्रोटिस्टा का क्लासिफिकेशन है वो मोस्टली किसके बेसिस पे होता है? न्यूट्रिशन के बेस पे होता है। न्यूट्रिशन का मतलब है कि किस तरह से वो अपने फूड का इंटेक करते हैं। फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट जो अपना फूड खुद प्रिपेयर कर लेंगे जब प्लांट लाइक होंगे, इनके अंदर क्या होगा? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट की हेल्प से ये सनलाइट की प्रेजेंस में क्या करेंगे? फूड प्रिपेयर करेंगे। जैसे dinoflagellates, diatoms and euglenoids. Decomposer जो हमारे डेड और डिकेइंग मैटर को तोड़ देते हैं, जैसे फंगस लाइक होंगे ये, ठीक है। सेप्रोफे सेप्रोट्रोपिक होंगे क्योंकि डेड और डिकेइंग पे फीड कर रहे हैं। यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। इसमें मोल्ड्स आ गए, प्लाज्मोडियल और सेलुलर स्लाइम मोल्ड्स आ गए। फिर प्रोटिस्ट हेट्रोट्रोपिक भी होते हैं जो न्यूट्रिशन अपना दूसरे ऑर्गेनिजम्स से लेते हैं, जैसे सार्कोडाइन। सार्कोडाइंस में क्या आते हैं हमारे? अमीबा। सीलिएट्स में क्या आते हैं? पैरामीशियम। सबसे पहले बात करते हैं फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट की। ये फाइटोप्लैंक्टन होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन का मतलब क्या है? ये फ्लोट करेंगे सी में या पोंड में, जिस भी वाटर बॉडी में ये हैं, ये फ्लोट करेंगे, बहुत सूक्ष्म होंगे और इन पे हमारी फिशेस, स्मॉल फिशेस वगैरह वो फीड करेंगी। इनके अंदर डाइनोफ्लेजिलेट्स आते हैं, क्राइजोफाइट्स आते हैं और यूग्लिनोइड्स आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डाइनोफ्लेजिलेट्स की। ये हमारे मैरीन होते हैं, most of them are marine, salty condition में रहेंगे, सी इन्वायरमेंट में रहेंगे, बट कुछ कुछ हमारे रिवर्स में, पोन्ड्स में भी मिलते हैं, फ्रेश वाटर बॉडीज़ में मिलते हैं। इसमें जिम्नोडीनियम एंड गोनिकोलेक्स इसका एग्जाम्पल है। गोनिकोलेक्स की वजह से सी जो है वो रेड दिखाई देता है क्योंकि ये रेड कलर के होते हैं, तो रेड टाई भी हम इसको बोलते हैं कि गोनिकोलेक्स और जिम्नोडियम की वजह से रेड टाई होती है। ये बायोलुमिनेसेंस शो करते हैं। बायोलुमिनेसेंस का मतलब ये है कि कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो लाइट इमिट करते हों, तो ये सी, ये क्या होते हैं, वाटर बॉडीज़ के अंदर रहते हैं या सी के या रिवर के या पॉन्ड के अंदर रहते हैं, बट ये क्या करते हैं, लाइट इमिट करते हैं और ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है, इसलिए बायो वर्ड यूज़ किया गया है। लुमिनिसेंस क्योंकि लाइट इमिट कर रहे हैं, तो बायोलुमिनेसेंस कौन शो करता है, डाइनोफ्लेजिलेट शो करते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो Noctiluca, Gonyaulax and Pyrocystis and Pyrodinium, ये दो एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। गोनिकोलेक्स रेड टाई कोज करता है, ये बायोलुमिनेसेंस शो करते हैं और ये डायनोफ्लेजिलेट्स हैं। करेक्टरिस्टिक्स की बात करें, फोटोसिंथेटिक होते हैं, यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं, मोटाइल भी हैं, बाइफ्लेजिलेटेड होते हैं, दो फ्लैजिला इनमें प्रेजेंट होती हैं, दोनों डिफरेंट होती हैं, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, हेट्रोकॉन्ट। हेट्रो वर्ड डिफरेंट के लिए यूज़ किया जाता है। क्यों किया हेट्रोकॉन्ट वर्ड? क्योंकि एक फ्लैजिला लॉन्गिट्यूडनल होगी और एक फ्लैजिला ट्रांसवर्स होगी, एक इस तरह से प्रेजेंट होगी, एक इस तरह से प्रेजेंट होगी, तो इसीलिए अलग-अलग तरह से प्रेजेंट होने की वजह से इनको हम बोल रहे हैं हेट्रोकॉन्ट। और बाई वर्ड यूज़ किया गया है टू के लिए, तो बाई फ्लैजिलेट हैं, दो फ्लैजिला प्रेजेंट होंगी, फोटोसिंथेटिक है, गोल्डन ब्राउन भी होते हैं ये कलर में। और इनकी सेल के ऊपर सेल मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन के ऊपर एक रिजिड कोट होता है जिसको हम थिका बोलते हैं, ठीक है। और लोरिका ऑफ आर्टिकुलेटेड और स्कल्पचर्ड प्लेट्स भी बोलते हैं, मतलब सेलुलोज की प्लेट्स बनी होती हैं और वो प्लेट्स इतनी मोटी हो जाती हैं कि उसको हम थिका नाम देते हैं। इसीलिए हम इनको बोलते हैं कि ये आर्मर्ड क्या है, डायनोफ्लेजिलेट। आर्मर्ड क्यों वर्ड किया? क्योंकि इसके ऊपर सेलुला, सेलुलोज की प्लेट्स हैं और वो थिका की तरह हैं, जिसकी वजह से हम बोलते हैं कि आर्म से प्रोटेक्ट करे गए हैं, आर्म्ड डायनोफ्लेजिलेट्स। थिका में दो ग्रुप्स होते हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल ग्रुप जिसको हम सल्कस बोलते हैं, एक सर्कुलर ग्रुप जिसको हम सिन-, सिनगुलम बोलते हैं या एन्युलस बोलते हैं या फिर गिर्डल बोलते हैं। न्यूक्लियस इसका लार्ज होता है, इसीलिए इसको मेजोकेरियन बोलते हैं और ये डॉज ने बोला है 1966 में। इनके अंदर प्लास्टिड की बात करें, प्लास्टिड्स क्या है, क्लोरोप्लास्ट, जिसकी वजह से ये अपना फूड प्रिपेयर कर पाते हैं। प्लास्टिड्स या क्रोमेटोफोर्स, क्रोमेटोफोर वर्ड यूज़ होता है उस पिगमेंट के लिए जो कलर दे, जैसे डायनोफ्लेजिलेट्स हमने बोला कि वो रेड भी होते हैं, ब्राउन भी होते हैं, गोल्डन भी होते हैं, ठीक है। तो क्रोमेटोफोर्स जो उनको कलर देंगे वो क्या कंसिस्ट करते हैं, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी। क्लोरोफिल बी इनमें अब्सेंट होता है, ठीक है। इसी वजह से ये क्या करते हैं, फोटोसिंथेटिक होते हैं, अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। ए नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, इनके अंदर कॉन्ट्रैक्ट ना होने वाला वैक्यूल प्रेजेंट होता है जिसको हम प्यूसूल बोलते हैं, और ये फ्लेजिला के बेस पे प्रेजेंट होता है। ट्राइकोसिस्ट ये डिफेंसिंग ऑर्गन होता है, ठीक है। तो ट्राइकोसिस्ट क्या करेगा, डिफेंस में हेल्प करेगा। रिजर्व फूड इनमें क्या होगा, स्टार्च और oil. Asexual reproduction cell division के थ्रू होगा। सिस्ट इनमें अनफेवरेबल कंडीशन में ये अपने अराउंड सिस्ट फॉर्म कर लेते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सेराटियम में मिलता है और ये आइसोगैमस, सेम गैमेट भी हो सकते हैं, दोनों सेम साइज के, सेम मॉर्फोलॉजी के, सेम एक ही जैसे गैमेट होंगे तो आइसोगैमेट भी हो सकते हैं और एनआइसोगैमस भी हो सकते हैं। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस ऑर्गेनिज्म में मिलता है, किस एग्जाम्पल में मिलता है डायनोफ्लेजिलेट्स के, सेराटियम में। लाइफ साइकिल जाइगोटिक मियोसिस भी शो करती है, जैसे से-, सेराटियम में बोले जाइगोट कब फॉर्म होगा, जब गैमेट फर्टिलाइज होंगे, और गैमेट फर्टिलाइज हो रहे हैं मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मिल रहा है। तो जाइगोट मियोसिस किस में मिलता है, सेराटियम में एंड जिम्नोडीनियम में। गैमेटिक, अ, मियोसिस किस में मिलता है, नोक्टिल्यूशिया में।
इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें तो डायनोफ्लेजिलेट्स बायोलॉजिकल मतलब जो को, जो रीफ बिल्डिंग कोरल्स होते हैं उनकी फॉर्मेशन में मेजर रोल प्ले करते हैं। फैगोट्रोपिक ऑर्गेनिज्म है तो ये हमारे ओशियन के अंदर जो माइक्रोबियल लूप होता है फूड चेन का, मतलब कि छोटे ऑर्गेनिज्म जिस पे फीड करते हैं, उसमें मेजर रोल प्ले करते हैं क्योंकि ये फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास क्राइजोफाइट्स। क्राइजोफाइट्स में डाइएटम्स आते हैं, डेस्मिड्स आते हैं। ये फ्रेश वाटर में रहते हैं, सेलिन इन्वायरमेंट में भी रहते हैं और टेरेस्ट्रियल कंडीशन में भी रहते हैं। करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो ये फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, जैसे हमारे डाइनोफ्लेजिलेट्स होते हैं। इनकी सेल वॉल सेलुलोज से मिलकर बनी होती है जो इम्प्रेग्नेटेड होती है एक ग्लास लाइक लेयर में, जिसको हम बोल देते हैं सिलिका। ठीक है, अब वो जो सिलिका है वो इस तरह से होगी, एक ऊपर लेयर होगी, एक नीचे लेयर होगी। मतलब जैसे सोप बॉक्स होता है कि ऊपर एक लेयर है, नीचे एक लेयर है, इस तरह से सेलुलोज की लेयर यहाँ पे सराउंड किए हुए है सेल वॉल को, मतलब सेल वॉल के अंदर प्रेजेंट है। तो ओवरलैपिंग हाफ्स मतलब ऊपर वाला जो पार्ट होगा थिका का, उस वो इस तरह से फिट होगा जैसे सोप बॉक्स फिट होते हैं। तो ऊपर वाली लेयर को हम क्या बोल देंगे, एपिथिका, और नीचे वाली को क्या बोल देंगे, हाइपोथिका। अब क्राइसोफाइट्स के अंदर फ्लैजिला नहीं होती, बस इनके अंदर फ्लैजिला होती है तो सिर्फ और सिर्फ रिप्रोडक्टिव स्टेज में होती है, क्योंकि तब इनको मीट करना होता है किसको, गैमेट्स को, तो वो मूव करेंगे, उस टाइम पे फ्लैजिला इनके अंदर आ जाएगी, अदरवाइज इनके अंदर फ्लैजिला नहीं होती। ये ग्लाइडिंग टाइप की मूवमेंट शो करते हैं with the help of mucilage secretion. Mucilage क्या होगा, स्लाइमी सिक्रेशन, ठीक है, लसलसा पदार्थ जिसकी वजह से ये ग्लाइड करेंगे। ठीक है, ग्लाइडिंग टाइप की मूवमेंट शो करते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट की बात करें तो क्राइजोफाइट्स इंपॉर्टेंट सोर्स होते हैं फूड का, डायटम्स डिपॉजिट हो जाते हैं एंड ये कहाँ पे मिलते हैं, पेट्रोलियम फील्ड्स के पास में मिलते हैं। It is also employed as a cleaning agent in toothpaste and metal polishes and ये इंसुलेशन मतलब रेफ्रिजरेटर में हम इसको एज ए इंसुलेटिंग मटेरियल भी यूज़ करते हैं, बॉयलर्स में भी और फर्नेसेस में भी। अब बात करते हैं नेक्स्ट फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट की, जो कि हमारा क्या है, यूग्लिनोइड्स हैं, जिसमें हमारी यूग्लिना वगैरह आते हैं। Devoid of cellulose cell wall, इनकी अंदर जो सेल वॉल प्रेजेंट होती है उसमें सेलुलोज नहीं मिलता। ठीक है, वो किसका बना होता है, पेलिकल का बना होता है। जो सेल वॉल बनी होती है वो पेलिकल या क्यूटिकल की बनी होगी, बट उसमें सेलुलोज नहीं होगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यूग्लिनोइड्स के अंदर सेलुलोज अब्सेंट होगा, उनकी सेल वॉल की कवरिंग होगी थिन एंड फ्लेक्सिबल पेलिकल के साथ या फिर क्यूटिकल के साथ। कुछ स्पीसीज होती है जिसमें क्रोमेटोफोर्स नहीं होते, कलर इमिटिंग प्लास्टिड्स नहीं होते, क्रोमेटोफोर्स कलर देने वाले प्लास्टिड्स। ठीक है, एग्जाम्पल है निट्स चिया एल्बा।
ये क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी कंसिस्ट करते हैं, बी इनके अंदर भी नहीं होता। कैरोटीन्स भी डा-, डाया जेंथो, जेंथाइंस एंड फ्यूकोजेंथाइंस इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये सारे क्या हैं, ये एसेसरी पिगमेंट्स होते हैं, एसेसरी पिगमेंट्स होते हैं। क्लोरोफिल ए हमारा प्राइमरी पिगमेंट है, बट ये एसेसरी पिगमेंट्स हैं जो अल्टीमेटली, अल्टीमेटली एनर्जी किसके पास ट्रांसफर करते हैं, क्लोरोफिल ए के पास, और क्लोरोफिल ए फिर फूड की सिंथेसिस करता है। जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है यहाँ पे ऑयल होता है और पॉलीसेकेराइड्स होते हैं। पॉलीसेकेराइड्स मतलब कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जिसमें एक से ज़्यादा मोनोमेरिक यूनिट जुड़ी हो। एग्जाम्पल की बात करें तो क्राइजोलेमिनेरियन इसका एग्जाम्पल है। यहाँ पे डिवीजन किसके थ्रू होता है, बाइनरी फिजन के थ्रू होता है। एग्जाम्पल की बात करें पिन्यूलेरिया, ट्राईसेराटियम, नेविक्यूला और एम्फीप्लूरा इसका एग्जाम्पल है। इसमें दो फ्लैजिला प्रेजेंट होती हैं, दो फ्लैजिला प्रेजेंट है, एक शॉर्ट होगी एक लॉन्ग होगी, तो हेटेरोकॉन्ट बोल सकते हैं। युगलिना कलेक्ट को हम बोलते हैं कि ये कनेक्टिंग लिंक है प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में। ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये युगलिना, इसकी सेल वॉल में सेलुलोज नहीं होता, ठीक है, पर प्लांट की सेल वॉल में सेलुलोज होता है, बट इसके अंदर क्लोरोफिल ही होता है जो प्लांट्स के अंदर भी होता है। ये फोटोसिंथेटिक होती है जैसे प्लांट्स होते हैं, तो ये कनेक्टिंग लिंक फॉर्म करती है प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में। नेक्स्ट है हमारे पास कंज्यूमर डीकम्पोजर प्रोटिस्टा। मतलब अब तक हमने तीन प्रोटिस्टा की बात करी। सबसे पहले हमने बात करी यहाँ पे किसकी बात करी हमने, सबसे पहले डायनोफ्लेजिलेट्स की बात करी, फिर क्राइसोफाइट्स की बात करी, फिर यूग्लिनोइड्स की बात करी। वो तीनों ही क्या थे, फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट थे। अब हम बात कर रहे हैं कंज्यूमर डीकम्पोजर प्रोटिस्ट की, जिसमें हम बात करेंगे स्लाइम मोल्ड्स की। इनके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता, इसीलिए अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर पाते, इसीलिए या तो ये कंज्यूम करेंगे फूड किसी और का बनाया हुआ, या फिर ये डेड और डिकेइंग मैटर पे फीड करेंगे, इसीलिए हम इनको डिकम्पोजर बोल देते हैं। ये हमेशा किस पे रहेंगे, डिकेइंग वेजिटेशन में। डिकेइंग वेजिटेशन का मतलब ये है कि पत्ते हैं, लॉग्स हैं, जो भी, अ, गल, गड़, गलने सड़ने के लिए, डिकम्पोज होने के लिए जो भी मटेरियल प्रेजेंट है उसके ऊपर ये सर्वाइव करेंगे। ये बहुत सारी कलरेशन में मिलते हैं, मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट कलर के होते हैं। फैगोट्रोपिक होते हैं। फैगोट्रोपिक का मतलब ये है कि फैगोसाइटिक एक्टिविटी शो करेंगे। फैगोसाइटिक एक्टिविटी का मतलब है इनगल्फ करेंगे मटेरियल बाहर से और फिर उसको तोड़ेंगे डाइजेस्टिव एंजाइम की हेल्प से। सेप्रोट्रोपिक डेड और डिकेइंग पे फीड करना। They are like protozoa in their amoeboid plasmodial stage. जब उनकी अमीबॉइड प्लाज्मोडियल स्टेट आती है तो ये प्रोटोजोआ की तरह होते हैं और फंगस की तरह होते हैं जब ये स्पोर फॉर्मेशन फॉर्म करते हैं रिप्रोडक्शन के लिए। तो हम स्लाइम मोल्ड की बात करें तो स्लाइम मोल्ड टू टाइप्स के होते हैं, ए सेलुलर और सेलुलर। सबसे पहले हम सेलु-, ए सेलुलर की बात करते हैं। ये डेड और डिकेइंग मैटर पे मिलते हैं। इनकी फ्री लिविंग जो स्टेज होती है ए सेलुलर स्लाइम मोल्ड्स की, वो प्लाज्मोडियम होती है। ये मल्टी न्यूक्लिएट प्रोटोप्लास्ट प्लाज्म कंसिस्ट करते हैं। प्रोटोप्लाज्म का मतलब है एक सेल है।
सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म होता है उसी को प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, तो उसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे, इसीलिए इसको मल्टी न्यूक्लिएट बोला। सेप्रोट्रोपिक इसलिए बोला क्योंकि ये डेड और डिकेइंग मैटर पे फीड करेगा। बात करते हैं life cycle of acellular slime mould. Acellular slime mould की life cycle, somatic phase. Somatic phase का मतलब है जो एसेक्सुअल फेज होगी जिसमें नॉर्मल बॉडी की सेल्स प्रेजेंट होंगी। ये जो फेज होगी ये डिप्लॉइड होगी और मल्टी न्यूक्लिएट होगी। डिप्लॉइड मतलब इसमें two N number of chromosome मिलेंगे, मतलब डबल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स मिलेंगे, इसलिए डिप्लॉइड बोला। मल्टी न्यूक्लिएट इसलिए बोला क्योंकि बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे। तो इस स्टेज पे जब वो सोमेटिक फेज में है, जब वो डिप्लॉइड है, जब वो मल्टी न्यूक्लिएट है, तो उसको हम प्लाज्मोडियम बोलते हैं। फिर ये प्लाज्मोडियम डिवाइड होता है, डिवाइड होने के बाद दो या दो से ज़्यादा प्लाज्मोडिया फॉर्म करता है, ठीक है। फिर अगर अनफेवरेबल कंडीशन आ जाती है तो ये सिस्ट की फॉर्मेशन कर देता है और तब हम इसको बोलते हैं स्क्लेरोटो, स्क्लेरोटियम और प्लाज्मोडियम। फिर मैच्योर होता है, ये मैच्योर होता है, फेवरेबल कंडीशन आ जाएंगी, मैच्योर हो जाएगा और प्लाज्मोडियम एग्रीगेट हो जाएंगे। एग्रीगेट होने का मतलब है एक्यूमुलेट हो जाएंगे, गु-, गुच्छा बना देंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, ठीक है। और वो सेसाइल फॉर्म फॉर्म करेंगे। सेसाइल का मतलब होता है जब मूवमेंट वो ना फॉर्म करे किसी बॉडी के साथ एडहेयर करके या अटैच करके रेस्टिंग स्टेज में जब हो, ठीक है। और स्टैक्ड स्पोरोफोर्स मतलब इस तरह से स्टाक फॉर्म करेंगे और उसके ऊपर स्पोरोफोर फॉर्म करेंगे स्पोर की फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। अब स्पोरोफॉर्म जो बियर कर रहा है ये आगे, इसको क्या बोलते हैं, स्पोरेंजिया, मतलब बैग लाइक स्ट्रक्चर जिसके अंदर स्पोर्स की फॉर्मेशन होगी। अब ये स्पोर्स स्पोरेंजिया है, ये सराउंड कर रखा होता है यहाँ पे एक पेरिडियम लेयर के थ्रू, जो कि हार्ड लेयर होती है और ब्रिटल होती है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे स्पोर्स हैं जो डेलिकेट हैं, जो रिप्रोडक्शन में हेल्प करेंगे, तो इसको प्रोटेक्ट करने की जरूरत पड़ती है। अब इसको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे पेरिडियम है जो हार्ड है और ब्रिटल नेचर का है। अब स्पोरेंजिया जो है वो क्या है, वो मल्टी न्यूक्लिएट प्रोटोप्लाज्म कंसिस्ट करती है। इसके अंदर जो प्रोटोप्लाज्म है, जो लिविंग मटेरियल है, जो साइटोप्लाज्म है, उसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस हैं, सॉरी न्यूक्लियस हैं। वो न्यूक्लियस क्या करेंगे, क्लीवेज शो करेंगे, मतलब उसमें आगे जाके डिवीजन होगा और वो बहुत सारे न्यूक्लियस फॉर्म करेंगे। अब यूनी न्यूक्लिएट टाइनी सेगमेंट्स फॉर्म होता है, वो राउंडेड हो जाता है और एक सेल वॉल फॉर्म करता है जो स्पोर्स की जनरेशन करते हैं। अब कुछ स्पोर्स वन मतलब बाईफ्लेजिलेटेड सेल फॉर्म करते हैं। आगे चल के ये जो स्पोर्स होते हैं ये डेवलप होते हैं और दो तरह की सेल्स फॉर्म करते हैं। एक होती है बाईफ्लेजिलेटेड सेल्स जिसमें दो फ्लेजिला प्रेजेंट होंगे और एक स्पिंडल शेप्ड की non flagellated mix amoeba type की सेल होती है। जो मिक्स अमीबा है वो अमीबा की तरह फीड करेगी, तो वो बैक्टीरिया पे या फिर ईस्ट पे फीड करेगी और बहुत सारे नंबर में वो डिवाइड करेगी और फिर वो क्या कर देगी, फ्यूज़ होके एक दूसरे के साथ जाइगोट की फॉर्मेशन कर देगी। अब जो जाइगोट है, हमें पता ही है जाइगोट हमारा डिप्लॉइड है। अब डिप्लॉइड होने की वजह से उसमें क्या होगा, आगे फर्दर डिवीजन होगा, मतलब उसमें बहुत सारी सेल्स हैं, आगे जाके उसको और डिवाइड करना है, तो माइटोटिक डिवीजन उसमें होगा और वो multi nucleate amoeboid structure form कर देगा, जिसको हम बाद में प्लाज्मोडियम बोलेंगे, और दोबारा से ये साइकिल रिपीट होगी। अब नेक्स्ट हमारा आता है cellular slime moulds. Cellular slime moulds में सोमेटिक फेज हैप्लोइड होती है। देखो एसेलुलर स्लाइम मोल्ड्स में जो सोमेटिक फेज थी वो डिप्लोइड थी और मल्टी न्यूक्लिएट थी। यहाँ पे क्या है, हैप्लोइड है और यूनिन्यूक्लिएट है, मतलब एक ही न्यूक्लियस प्रेजेंट है। इसमें इस यूनिन्यूक्लिएट सेल को मिक्स अमीबा बोला जाता है। इसमें मिक्स अमीबा जो आती है वो मैचुरेशन के बाद आती है। इसमें मिक्स अमीबा जो आती है वो सोमेटिक फेज होती है, ठीक है। अब जो मिक्स अमीबा है वो यूनिन्यूक्लिएट है, हैप्लोइड है, अमीबॉइड लाइक स्ट्रक्चर है, पर उसके अंदर सेल वॉल की कवरिंग नहीं है। बट जब हम एसेलुलर स्लाइम मोल्ड की बात कर रहे हैं, वहाँ पे मिक्स अमीबा के अंदर सेल वॉल प्रेजेंट होती है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, कोई सेल वॉल नहीं होगी, ये अमीबा लाइक होगी, यूनिन्यूक्लिएट होगी और हैप्लोइड होगी। क्या? सोमेटिक फेज, किसमें? सेलुलर स्लाइम मोल्ड्स में, ठीक है। अब अनफेवरेबल कंडीशन में ये क्या करती हैं? अनफेवरेबल कंडीशन में जो एसेलुलर स्लाइम मोल्ड्स थे वो तो सिस्ट फॉर्म कर देते थे, बट जो सेलुलर स्लाइम मोल्ड्स होते हैं वो अनफेवरेबल कंडीशन में साइक्लिक एएमपी, साइक्लिक एएमपी को रिलीज करते हैं, एडिनोसाइन मोनोफॉस्फेट, ठीक है, साइक्लिक एएमपी को रिलीज करेंगे, जिसकी वजह से ये एग्रीगेट हो जाएंगी। मिक्स अमीबा एक गुच्छा फॉर्म कर देंगी और उस तब उसको शुडो प्लाज्मोडियम बोलेंगे। प्लाज्मोडियम एक अलग स्टेज है, तो उस प्लाज्मोडियम फॉर्म होने से पहले ये फॉर्म हुई है, इसीलिए इसको शुडो प्लाज्मोडियम बोलते हैं। अब जो ये शुडो प्लाज्मोडियम है ये फॉर्म करती है फ्रूटिंग बॉडी, मतलब इसमें कुछ स्पोर जनरेटिंग बॉडी फॉर्म होती है, जैसे स्पोरेंजियम एक बैग लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म होता है जो स्पोर्स की फॉर्मेशन करेगा। अब ये स्पोर्स जर्मिनेट होंगे, जर्मिनेट मतलब अंकुरित होंगे, और वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, एक single necked amoeba like structure जिसको मिक्स अमीबा बोलते हैं। अब ये मिक्स अमीबा एक दूसरे के साथ एग्रीगेट होंगी, गुच्छा फॉर्म करेंगे और थिक वॉल अपने अराउंड सराउंडिंग में अपने अराउंड क्या कर देंगे, एक थिक वॉल को जनरेट करेंगे। और वो थिक वॉल जब जनरेट हो जाएगी तो इसको हम जाइगोट बोल देंगे। हाँ, फिर जाइगोट में फिर माइटोटिक डिवीजन होगा और बहुत सारे माइटोटिक डिवीजन के बाद एक अमीबा जनरेट होगी जो फीडिंग अमीबा होगी। अब हमारे पास लास्ट ग्रुप है प्रोटोजोआ का। लास्ट ग्रुप है प्रोटोजोआ का, और प्रोटोजोआ को हम क्लासीफाई करते हैं on the basis of locomotory organelles organelles. ये फोर टाइप्स के होते हैं। एक फ्लेजिलेटेड जिसके अंदर फ्लेजिला होगी, इसको मास्टिगोफोरा भी बोलते हैं। एक अमीबॉइड प्रोटोजोआ जो अमीबा लाइक होते हैं, शूडोपोडिया की फॉर्मेशन करते हैं, इसको हम सार्कोडाइंस बोलते हैं। एक स्पोरोजोआ होते हैं जो स्पोर जनरेटिंग होते हैं। एक सीलिएटेड प्रोटोजोआ होते हैं जो सीलिया की फॉर्मेशन करते हैं, इसमें हमारे पैरामीशियम लाइक ऑर्गेनिजम्स आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे फ्लेजिलेटेड प्रोटोजोआ की। इस फ्लेजिलेटेड प्रोटोजोआ हमारे कॉस्मोपॉलिटन होते हैं। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब है ये फ्रेश वाटर में भी मिलेंगे, ये हमारे सी में भी मिलेंगे, ये हमारी डैम्प सॉइल में भी मिलेंगे, ये हर जगह पे मिलेंगे। जू फ्लेजिलेट्स, इनमें जो फ्लेजिला होते हैं मूवमेंट करते हैं और ये और यूनिन्यूक्लिएट जो फ्लेजिलेट्स होते हैं, यहाँ पे बॉडी कवर होती है पेलिकल के थ्रू, सेलुलोज नहीं होता, पेलिकल होता है। न्यूट्रिशन होलोजोइक होता है, मतलब पहले ये सब्सटेंस को इनगल्फ करेंगे, उसके बाद उसको डाइजेस्ट करेंगे। सेप्रोबिक भी होते हैं, मतलब डेड और डिकेइंग मैटर पे भी फीड करते हैं, पैरासिटिक भी होते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म से भी फूड प्रिपेयर करते हैं। फिर उसके बाद है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, बाइनरी फिजन के थ्रू होता है। एग्जाम्पल की बात करें ट्राइकोनिम्फा, ट्राइपेनोसोमा, लेस्मेनिया, गियार्डिया। ट्राइकोनिम्फा और जो लोफोमोनाज है ये सेलुलोज सेलुलोज को डाइजेस्ट करने वाले हमारे फ्लेजिलेटेड प्रोटोजोआज होते हैं, बट ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में मिलते हैं। किसमें? टर्माइट्स में। टर्माइट्स की बॉडी के अंदर उनकी इंटेस्टाइन में मिलते हैं। टर्माइट्स किस पे फीड करता है? वुड के ऊपर। तो वुड में क्या हुआ? सेलुलोज हुआ, तो सेलुलोज को डाइजेस्ट करने में हेल्प करेंगे, प्लस शेल्टर किससे लेंगे? टर्माइट की बॉडी से, और न्यूट्रिशन भी उसी की बॉडी से लेंगे। Giardia lives as parasite, parasite की फॉर्म में रहता है किसमें? इंटेस्टाइन ऑफ मैन, और ये एक डिजीज कोज करता है गियार्डियासिस। अब अमीबोइड प्रोटोजोआ की बात करते हैं, जो हमारे अमीबा लाइक प्रोटोजोआ है, जिसको हम क्या बोलते हैं? सार्कोडाइंस। इनमें शुडोपोडिया मिलेगा क्योंकि अमीबा लाइक है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है। न्यूट्रिशन होलोजोइक होगा, वही पहले फूड को इनगल्फ करेंगे फिर डाइजेस्ट करेंगे। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाइनरी फिजन के थ्रू भी होता है, मल्टीपल फिजन के थ्रू भी, बर्ड्स भी फॉर्म होते हैं और स्पोर्स भी फॉर्म होते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सिनगैमी के थ्रू होता है। सिन मतलब fusion, gamy means gamete, gamete का फ्यूजन, ठीक है। एग्जाम्पल है अमीबा प्रोटियस, जिसमें कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल मिलता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। साइटोप्लाज्म दो तरह का होता है, एक्टोप्लाज्म और एंडोप्लाज्म, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम भी इसमें मिलता है। दूसरा एग्जाम्पल है at Entamoeba histolytica histolytica. Entamoeba histolytica amoeba से इस तरह से डिफरेंट होती है कि इसमें कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल नहीं मिलता, और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। ये क्या कोज करती है? अमीबायसिस कोज करती है, और ये किस में रहती है? ह्यूमन बींग्स की लार्ज इंटेस्टाइन में रहेगी एज अ पैरासाइट, और उनमें अमीबायसिस कोज करेगी, जिससे डायरिया वगैरह हो जाता है, ठीक है। स्पोरोजोआ नाम से ही पता चल रहा है, स्पोर जनरेटिंग हमारे ये प्रोटोजोआ है। एंडोपैरासाइट बॉडी के अंदर एज अ पैरासाइट रहेंगे। लोकोमोशन सीलिया या फ्लेजिला या फ्यूडोपोडिया तीनों के थ्रू होता है इसमें। पैरासिटिक होते हैं, न्यूट्रिशन दूसरे ऑर्गेनिज्म से लेते हैं जिसके अंदर ये अपना शेल्टर बनाते हैं। बॉडी यहाँ पे पेलिकल के थ्रू या कुटिकल के थ्रू कवर होती है, सेलुलोज नहीं होता। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल अब्सेंट होते हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मल्टीपल फिजन के थ्रू होता है, और सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है गैमेट के फ्यूजन से होता है, जिसको हम सिनगैमी बोलते हैं। एग्जाम्पल की बात करें प्लाज्मोडियम जो कि मलेरिया पैरासाइट है, मोनोसिस्टिस एंड आइमेरिया। सिलिएटेड हमारे प्रोटोजोआ जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसका पैरामीशियम है। लोकोमोशन सीलिया के थ्रू होगी क्योंकि सिलिएटेड प्रोटोजोआ है, पूरी बॉडी पे सीलिया मिलती है, ठीक है। अक्यूमुलेटेड मोशन शो करती हैं और एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं, वेवी मूवमेंट शो करती हैं, जिसकी वजह से जो ऑर्गेनिज्म है वो एक ही डायरेक्शन में मूव कर पाता है। बॉडी यहाँ पे भी पेलिकल के थ्रू कवर हो रखी है। हमने किसी भी प्रोटोजोआ में यहाँ पे नहीं देखा, सॉरी प्रोटोजोआ में, फ्लेजिलेटेड में भी, अमीबा में भी, स्पोरोजोआ एंड सिलिएटेड चारों में ही बॉडी सेलोज नहीं होता, पेलिकल या क्यूटिकल की कवरिंग होती है। होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन मिलेगा। होलोजोइक का मतलब वही है कि पहले सब्सटेंस को या ऑर्गेनिज्म को इनगल्फ करना, फिर बाद में उसको डाइजेस्ट करना। दो तरह के न्यूक्लियस होते हैं, एक लार्ज न्यूक्लियस, एक स्मॉल न्यूक्लियस। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लार्ज को हम मैक्रो न्यूक्लियस बोलते हैं, जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी करता है। मेटाबॉलिक एक्टिविटी जर्नल बॉडी की एक्टिविटी, जैसे किसी सब्सटेंस को डाइजेस्ट करना, किसी सब्सटेंस को फॉर्म करना, इसीलिए इसको वेजिटेटिव न्यूक्लियस भी बोलते हैं। दूसरा होता है स्मॉल स्मॉल न्यूक्लियस, जिसको माइक्रो वर्ड दिया गया है, माइक्रो न्यूक्लियस, जो बेसिकली रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। एग्जाम्पल की बात करें तो ट्राइकोसिस्ट डिफेंस के लिए प्रेजेंट होता है, डिफेंसिव ऑर्गन है ये। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल प्रेजेंट होते हैं और ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन मिलता है। वही है, एक ऑर्गेनिज्म दो में डिवाइड होगा बट ट्रांसवर्स पोजीशन पे होगा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंजुगेशन प्रोसेस के थ्रू होता है और एग्जाम्पल है पैरामीशियम।